आप सभूनों स्वागत चे, सुबे की सलाम, नमस्कार, शुब प्रभातम आज आपको सुबे सुबे पान खेलाने वाले हैं कभी ऐसा वा तक रात को पान खाएंगे, खाने के बाद खाएंगे तरी किनि आज उठके ही पान खेलाना है आपने देखा होगा, खाया होगा, पुजा में इसका उप्योग किया होगा पान के बारे में भारत का कौन सा आदमी नहीं जानता गाउं का गवार आदमी है, वो भी पान खाता है सेहर का आदमी भी पान खाता है, पान के बारे में बहुत बड़ी समस्याए है पान खाते खाते हमारे सेरों की दिवारे खराब हो गई है पान खाने के बाद कितना गलत हमने किया है पान का जो समझ पान की जो समझ थी वो आज साथ हम उसको समझ को समझेंगे कि हमने क्यूं पान खाया था हम क्यूं पान खाते थे हमने पान को इतना पवित्र माना, पान को मंगल माना, और पान अमंगल कैसे कर सकता है, और हम क्या कर रहे हैं जिससे हमारी अमंगल, पान का मतलब क्या है, पान क्यूं हम खाते हैं, या पान कोई खाता है तो गलत क्या है, और पूजा में भी पान है, और दिवार खराब करने म भी पान है, तो पान का कुछ साई तरीके से समझना पड़ेगा. तो मुझे लगता है, आज एक ऐच्छा मुका है, हम ये पान के बारे में. पान का एक नाम है नागरवेल, नागवेल, नागरवेल, ऐसा हम बोलते हैं. दूसरा तामबुल है, जो संस्कृत नाम है. हुजराती में तो इसको हम पान कहते हैं, इंगलिस में बितल लिफ कहते हैं, कुल में लाके पान के बहुत नाम है, तो भी हम इसको जनरल पान बोलते हैं, पान में तो बहुत प्रकार है, लेकिन पान तो पान है, फिर ये कपुरी पान है, मानवो पान है, कलकत्ती है, मगई है ऐसे बहुत से पान के प्रकार है, सहाई सो से ज़्यादा वेराइटीज पान की आती है और वो अलग-अलग एरिया वही थोड़ी होती है, जैसे कलकर्ती पान है, तो बेंगाल में ज़्यादा होती तो पान कहा होना तो जहां समुदर है गर्मी है वहाँ पान होगा ही होगा यह पान के उत्पति में समुदर किनारे ज़्यादा होगा तो गुजरात में है सौराष्ट में गुजरात से ज़्यादा है सवारस्utta में खाते भी ज्यादा है कि वहां समूंदर नहीं है जहां समूंदर है आप सवाराश्ट्रो आप मंगरोर जाओ में पान के वेल आपsed你有 मंगरोरवी पान आते हैं जा तो फिर उरिच्सा, बंगाल, जहां जहां समुंदर है, माराष्ट्र, जो समुंदर का एरिया है, उस इलाके में पान ज्यादा होता है, हमारे गर में भी हो सकता है, मेरी वारी में भी है, तो पान तो होता है, लेकिन समुंदर के लिए अपने अब बहुत होता है, और उसक तो पान भारत में सबसे ज़्यादा है बंगाल, बंगलादेश, पाकिस्तान आज का है जो हो बारतिय महादवीप में और साउथ इस्टेसिया जहां समंदर है वहां आपको पान ज्यादा मिलेगा तो यह पान जो है उसके गून क्या है दुर्गून तो बहुत बोलते हैं जो पहले पान को हमारे सास्त्रों में मुख सुद्धिकर बोला गया जो मुख की सुद्धिकरता है औरल हाइजिन के लिए हमारे यहां पान को बहुत बड़ा स्थान दिया गया है हमारे दीन चरह जो होती है उसमें इसका स्थान है दीन चरह में जैसे अभ्यंग है मसाज कर पान कोई आदमी अपनी दिंचरह में बिना पान दिंचरह नहीं हो सकती और खुबी यह ए कि प्रति-मर्श मसे तो ज्यादा बार बता अगात लेकिन इक घृत अब एक वार करो आपधेन आज draft निया को डिन और यह क्यों बताएं मैं आपको जो उसकी गुण की जर्चा होगी तो बताऊंगा आप पान का जो आज का सुरूप है वो मन में से थोले निकाल दीजिए तब ही आप इसको समझ पाएंगे नहीं तो पान बुरी चीज है पान खराब चीज है पान ठूंकते हैं पान से दिवा कुछ-कुछ गल्तियां हमारे लोगों ने की है तो गल्तियां ना सुधारेंगे तो अच्छा नहीं है तो गल्ती तो सुधारना पड़ेगा लेकिन सही क्या था गल्ती कहां से शुरूई वो थोड़ा समझ लेना पड़ेगा तो पान जो है मुख सुद्धी कर है नमबर वन दुर्गंद ना सक है, सुद्धी कर है और दुर्गंद ना सक है, दुर्गंद है तो भी निकाल देगा मुख से दुर्गंद निकाल आती है, औरल केविटी से दुर्गंद आती है तो गले में मुह में कफ का प्रावलम रहता ही है तो ये कफ ना सक है गले का कफ दूर करना ये पान का बड़ा काम है ये उसका उस्स दिया गून है तो गला कफ से जब लिपता है बोजन के बाद होता है नस्यम करते है तो होता है इसनान करते है जब जब ऐसे कफ होती है तब गला थोड़ा गीला होता है, गला गीला होता है, तो अच्छा नहीं लगता है, और वही सलाईवा से, और वही जो कफ रहेगा, तो गला और खराब होगा, तो ऐसे ऐसे समय पे, शास्तों ने बता है, कि वो पान से गला साफ हो जाएगा, दाथ साफ हो जाएगा, औरल केविट है इसके अंदर तो वो अगनी दीपक भी है और अगनी पाचक भी है तो अगनी दिपती करता है यानि भूख लगाता है ये भूख लगाने की एक समता भी है और कुछ पचाने की भी कभी कभी होता है कि हम खातो लेते हैं तो अगनी दीपन करना यानि भूख लगाना लेकिन अगनी से दिपतो हुआ हुआ अगनी जब खूब खाएंगे तो पचाने के भी शमता होने जाए वो अलग प्रकार की उसकी चर्चा होई जिसलिए हमने पान खाना सुरूख किया था अब बाकी उसके क्या गुण है तो ये सोथ दर्द को कम करता है कफ को दूर करता है तो कैसे करता है तो कभी-कभी बच्चों को जुकाम होती है सर्दी होती है तो उस सर्दी में जुकाम में और कफ ब तो उसमें कभी-कभी बच्चे को भरानी बड़ी उद्रस या निमोनिया हो जाता है तो उसको कैसे तो यह सिंपल यह पान का जो यह उपरी इसा है जिसको सीधा पान लिसो भाग जो कहते हैं वहां एरंड केस्टरोयल लगाना लगा कैसे रख देना और उसके उपर कोरो सेक य करिए तो या तो एकदम गरम-गरम केस्टरोयल जो लगा देंगे तो भी चलेगा हाला कि बच्चा है इसलिए कितना गरम करना नहीं करना वो मा यह जा उसका वो समझ सकते इसलिए ऐसा रख देने से दिक्कत होती है तो थोड़ा-थोड़ा सेक करिए तो गर्मी ऐसी मिलेग देना जाते हैं क्या करना तो आज कल की जो नई माह है उनको तो बता है निए अपने ऐसे कि रहने तो जो सेनियर लोल है वह यात करके एक बार ब्रव करके कुछ नहीं होने वाला अच्चा फाइदा होने वाला है दूसरा है स्तंस होता है district मानिकों डेलेव़ी आ गई और दूनों कन्डिशन में स्वरिंग आती है बुकार आता है महीला बहुत परयसान होती है बजचास जिंदा है तो उसको डूद नहीं मिलता है नहीं है तो उस दूद का क्या करना तो ऐसे समय में इसी पान को जिस तरह से बच्चे को लगाया था तो वह स्टन विद्रदी है, वह कम हो जाएगा, वह सुजन है, वह कम हो जाएगा, और साथ में दूध है, वह सुख जाएगा, तो यह मा के लिए, बच्चे के लिए एक बड़ी अच्छी चीज है, जिसको हम बहुत बुरा मानते हैं, तो उसको खाने का तरीका गलत हो गया, इसलिए लेकिन उसका आउसदी गुन तो बहुत अच्छा है, इसके साथ यह अगर सरदर्द है, सरदर्द है, कफवारा दर्द है, तो यह कानपट्टी के पास बांधने से, कानपट्टी के पास दोनों आप बांध दीजिये, तो सरदर्द काम हो जाएगा, सिर्फ बांधन माथा में वो बालो को ठीक करना वो सब एक करना दीरह उंको हाता है उसितर से बच्चे.. बच्चे को arten जह कोरो नच करना बट्थ करना आता है भादा उसके का खुट करना है उसको दोसार से बच्चा हो देरह हो प्रण फरल्पिक का नुफ सीखना मसल्स ना थीतजा ambeleste तो आपको अगता है टाटी हो गई एक्चुल इसा नहीं है उसको मल प्रवरती कैसे करना वो सिखाना पड़ता है और वो आज कल की महां को नहीं आता क्योंकि पहले दादी नानी को करवाती थी अपने पाओं के उपर बिठा के उसको प्रैक्टिस कराती थी तो उससे वो दिर सिखाना पड़ता है जैसे स्नान कैसे करना सिखाना पड़ता है इस तरह से बच्चे को टोलेट जाना कैसे वो सिखाना पड़ता है उसके लिए मसल्स को कैसे वो बोलने से बात करने से समझता है और वो अपनी अनुभवी दादी दाई नानी वो सब कर सकती है तो वो कभी-क तो भी कबजी रहती है बचे को तो कबजी रहती है तो हभी तो जैसे ये ढंखडी है इस में देखतो ये जो ढंखडी है ये बाडा पान ले ना ये थो में छोटा लिया ये दंखडी कि बच्चे को गुदा में थोड़ा गरम करके थोड़ी दे रख देना तो बच्चे की कबजी चूट जाएगी तो यह कितनी सिंपल चीज है लेकिन हमको मालूम नहीं तो यह हम यह कर रहे हैं पान के अनुभूत प्रयोग तो बहुत है लेकिन कुछ जो सास्त्री है वो में आ पान बहुत अच्छा है, इसका सर्बत पान का वर्णन किया है, जैसे हम गुलकन बनाते हैं, गुलाब का सर्बत करते हैं, उसी तरह से इसको काट के रखना पड़ता है, जैसे हम कोई भी सर्बत बनाते हैं, गुलकन बनाते हैं, उसी तरह से इसका बनाते हैं, पान का टुकड जब भी दे सकते हैं तब जी हाइड के लिए अच्छा है तो रदय रोगियों के लिए ये पान का सर्बत क्योंकि पान है रदय को ठीक करता है रदय की जो कापिलरी जो जम जाती है जिसको कहते है ने फिर एंजियोग्राफिका नहीं पड़ती है तो उसके तिक्सन उसन गून से खुल जाता है तो हाट वाले दर्दी को पान वैसे चवाना पी ठीक है तो उसका सर्बत बहुत उसके लिए अच्छा होता है तो सास्त्रों इसका वरनन है उसी तरह से पान को ऐसा बोला है कि पान है वो मंगल है स्वस्ती है शुब है आपको जेखो कहीं पी सते नान की मंगल उसको पूगी बोलते ई है अभी सुपारी का वरनन जब आएगा तब सुपारी की चर्चा करेंगे अ essa Hamb 키 आश कुए इसको पान गुलाब एंग कुछ बिन गुलाब झाजए हुआ कें अजव हे पान का एक डून है वसी करन करना पंको कुँ है और इस अ निर्दी करना है तो वो सामने वाला उसकी बात ज्यादा सुनता है उससे क्योंकि जैसे मैला क्यों लिप्स्टिक लगाती है कोई है फायदा तो भी लिप्स्टिक लगाती है क्योंकि ध्यान आकर सित होता है करना है नहीं करने अलग बात है लेकिन वो लिप्स्टिक से मुँपे कुछ लगा आहाकार हो हो गा वही तो बोलता होगा लेकिन उसकी कथा में प्रभचन में गीत में एक रूचि लगे हम उसके ओपर देखते ही रहे तो साइध उसका वसी करनका गुण यहीं बताया है यह क्यों बगवान को बोग दिया जाता है क्योंकि दिनचरय का पार्ट है पान जो है दिनचरय का पार्ट है पान ऐसे ही खा सकते हैं पान जो पान वाले की दुकान से मिलता है वो तो पान गलत हमने बना दिया है यह पान है खुद में ही गुण है यह पान खुद में जो बता हाईजिन के लिए अच्छा है फिर भी साइस्टों ने पान खाने की पद्दती जो बताई है उसमें दस चीजे है आपको याद रहे जाए तो अच्छी बात है सब सिंपल चीजे है लेकिन जो साधी में ब्याह में सुब प्रसंग में जो और वैसे भी पान कैसे खाना तो पान के लिए अच्छा है इसलिए वो डाला जाता है चुना है तो वो दांत के लिए अच्छा है इसलिए थोला चुना डाला जाता है फिर हुआ चनक बाब एक चोटी सी चीज होती है नाक केसर चनक बाब लता कस्तुरी कपूर लोंग इलाइची केसर जाविंतरी तो यह उनके की एक है अरे उसमें Doesi व कि यह उठाइए सुपारी जो इसमें डाला जाता है अउसमें नव चीजा लग है हम लोग सुपारी ज्यादा लजते हैं तो सुपारी इतना नहीं कम सकते इतनी सुपारी खाने से और धिकीत होती है चुपारी का पाक बनेगा estado की चर्चा कपोर जावंतरी इस सब अगर उसकी कश्प एफुरा पान जो बनता है वह पान भगवान को भोग लगता है वही पान ठाकारी को लगता है वही पान हम खा सकते हैं हम वह कहना है । ऐसा पान खाना चाहिए अगर उसम्स में चुपारीं गई एऔर जो रज्सliter कि थे मिठा पान तो बहुत गलत है यह लेडिस पान मिठा पान माईलाओं को नात खराब करना जितने स्वीट चीज है बोजन के बाद खाई नहीं सकते बोजन के करम महीं बताया है मैंने एक बर कभी कि पहले मदूर अमला लवान कटू तिक तकस आए पहले सबसे स्वीट खाना चा और उसके बाद पान तो यह पान है गला साफ करने के लिए कफ नवाने के लिए है मदूर पदार्थ से कफ आएगा कुछ भी स्वीट खाओगे कुछ भी सुईट पियोगे सरबत पियोगे बोजन के बाद चाय पियोगे कुछ मिस्टान खाओगे तो आपका गला फिर से वह और पूरे अंड को पचाने के लिए हेल्प करता है वो लास में पिनी चाहिए और उसके बाद कुछ नहीं लेना चाहिए और लेना है तो मुखवास लेना चाहिए तो पान हम लेते हैं तो पान जो है वो गला साफ करने के लिए, पचाने के लिए है, और उसमें मीठा डाल दिया, तो फिर चे गले में काफ हो जाएगा, तो उसमें टुटी-फुटी कहां से आ गई पता नहीं, उसमें वो गुलकन कहां से आ गया, जो गुलकन के जरूरती नहीं है, वो उसमें खा पान भी गलत है, वो आप समझ लीजिए, क्योंकि ऐसे पान चबा लीजिए, कुछ नहीं है तो, कुछ नहीं डालना है, तो जो जिसका उप्योग है, जो आउसद है, जो चाहिए हमको भोजन के बाद, तो सिर्फ सिंपल पान है, लेकिन पान हम मिठा पान खा लेते हैं, कि मैं पान बाद करना होता है, तो एक दिन में तीन भार अईटम जाती है, तो उसमें तमाको डाल दो. इसमें इसुपारी डालो इस तरह से उन्होंने बेचने के लिए एक आदमी की नेचरल आदत है कि नास्ता करना तो नास्ते में पीज़ा डाल दिया क्या पीज़ा नास्ता में भी खाओ बोजन में भी खाओ, रात को भी खाओ कभी भी खाओ, फोन से मंगवा के खाओ अभी कोरोना है तो बार मत जाओ आपके गर में आ जाएगा तो यह क्या बात है हमारी जो आदते हैं हमने हल्दी रहने के लिए तो दुनिया को सिखाया था और वो हम अपना हल्थ कवा रहे तो तुमाक वाला पान तो खतरनाक है सुपारी भी पान में एक दसमा उस चाहिए कि 10 चीज में 9 चीज और है जो मुक सुद्धिकर है जो पाचक है, अगनी दिपग है और हमने उसनी सुपारी के बदले हमने जो चाहिए उससे ज़एदा ही सुपारी सुपारी डालते हैं पान का तो मतलब नहीं तो पान को क्यों पुवितर माना तो कंद रहें इसे एक मेंटल पावर रेखक चाहर South अमन्द ख़कती बज़ती है सिरस्म मूह में रकने से अंधर एक समसा आती है जिसमा आपको बता हूँ आपको मालूम नहीं होगा सायद और मालूम हो तो आपको मेरी बात से पुष्टी में लगी समुद्रमंथन जब हुगा ना तब देवों ने अपने अमुरुत लेना था आपको जब अमुरुत पान करना है, अच्छा सीखना है, अच्छा जानना है, अच्छा लेना है, अच्छा खरिदना है, तो ये देवों ने अमुरुत का पान करने के लिए समुद्रमंथन किया था, तो समुद्रमंथन के समय देवों ने मुह में पान रखा था, तब यो वा पांडव जीत गए और राज्चु यगन किया कर समगाने बलग आपको यगना करना चाहिए तो राज्चु यगना किया गया था और राज्चु यगना हो गया यगना हो गया यगना हुआ भोजन हुआ फिर के पान कहा तो पान नहीं था तो बिना पान बिना तांबुल तो ठ यह पान के लिए बच्चे को बेजा गया mitar अच्छा बच्चा और अर्जुन को बेजा गया तो अरड़ुन पान ले ले गया तो पान के लिए कहां गे धमालयू है वह गयक्ट में भी तो बैक आप आए हमारे यहां तो ऐसे हम नहीं बीदा कर सकते हैं हमारे कन्या आपको देते हैं आप नाग की वेल ले जाओ प्रतुई को पर नहीं है अभी तो नहीं है मुझे तो नहीं मिला तो ले जाओ यह नाग वेल जो है तो नाग लोक में होती है तो अरजुन लाए यगन में तो दि महत्वा है तो यह पान कबजी दूर करता है वैसे भी आप पान खाएंगे तो कबजी भी दूर करता है यह पान obesity कम करता है यह पान heart attack नहीं आन देता तो पान से बहुत गुन है उसके फाइदे हैं लेकिन कैसे खाना वो पूजर आपको दुनिया को समझाना पड़ेगा ऐसी पांच ऐसी चोटी चीज हमारे पास हर दिन वनस्पति गर में आती है हमारे भारतिय लोगों को तो वताना है नहीं पर दाम पूरे दिन में कुछ न कुछ तो ऐसी ठीच जालते हमारे आपके गर में आपके रसोई में चा और यह बर्ड फ्लूब वहाँ पूछो तो लक्राल वह अध्यार है वह पेंट्री है ब्रेड बार से लाना पीज़ा बार से लाना मीट लगाना, मखन लगाना, चीज लगाना सोस जो बार से पैकाया वो करके खा लिया, तो उनको कोई हर्ब मिलता है नहीं ताजी, चीज जी नहीं कहते वो लोग तो वो बिमारी होंगे और वो तो मटन खाते हैं वो नौनवेज खाते हैं, तो उनकी समस्या है यही है, उनके गर में कोई हर्ब भी नहीं है हमारे तो गर में हर्ब नहीं हम तो गर में गमले में होता है मीटो लिम लोग बहुत को गर में होता है तो हमारे गर में हरी मिर्ची है, हमारे गर में धनिया है हमारे गर में मिठा नीम है कड़ी पता जिसको बोलते है वो है अद्रक है लिली हरदर भी हमारे गर में होती है कुछ तो हम उसका अचार बना के रखते हैं अद्रक का हरदर का अचार बना के रखते हैं और कुछ तो सुखे हर्ब्स है तो इतने है कि बात मत पुछो लोंग है, इलाइची है, जावंतरी है, तोज है हमारे बस क्या नहीं है, सोंट है तो इसलिए हम बिमारी नहीं होंगे हम इसका सही तरीके से उप्योग करें और हर व्यक्ति गर में पान रखता था पान के बिना हमारा बोजन पूर्ण नहीं होता था तो पान के लिए पान की पैटी होती थी तो ये हम आपको, हमारी परंपरा क्या थी? क्यूं थी? और अम क्यूं बिमार नहीं होते थे? वो याद रखने के लिए ही, मैंने बताया इसका अच्छा सा उप्योग करो पान के बारे में अच्छी सच्ची चर्चा जो लोगों को देनी चाहिए बतानी चाहिए वो आपको बतानी चाहिए बरत भाई हर सब्ता में आते हैं और ये वीडियो बना के लोगों को बेचते हैं तो आप लोग भी ये वीजियो बहुत लोगों को आपने पास लेके दूसरों को आप भेचते रहें तो दुनिया बर को अच्छी चीजे मालूम हो जाएं एको हल्दी रहने के लिए हम हर गुरुवार को कुछ ने कुछ बताने के लिए आते हैं अगले गुरुवार आएंगे तब फिर से कोई नई वनस्पती के साथ आएंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए नमस्ता